दोस्तों, suzlon energy की बात करें तो स्टॉक के अंदर आज हमने गिरावट देखी, लेकिन इसके बीच में वो घड़ी भी आ चुकी है जिसका हमें इंतजार था, यानी हमारे पास राइट इशू के अप्लाई की डेट आ चुकी है, कब तक हमें अप्लाई करना है और कब है इसकी रिकॉर्ड डेट, सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। साथ में बहुत सारे लोगों के लगातार कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हम कैसे राइट इशू में अप्लाई करें, तो यहाँ पे इस वीडियो में हम सरल भाषा में समझेंगे कि कौन से कौन से रास्ते जिसके माध्यम से आप राइट इशू में अप्लाई कर सकते हैं और कितने शेयरों के लिए आपको अप्लाई करना है, ये सारी जानकारी हम डिस्कस करेंगे। साथ में आने वाले समय में क्या पॉजिटिव संभावना बनेगी सुजलॉन में, क्या क्वार्टर टू के बाद में हमें अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है या फिर ये गिरावट ऐसे ही जारी रहेगी, क्या राइट इशू की पूरी तरह कंप्लीट होने के बाद में क्या यहाँ पे तेज़ी बन सकती है, तो इन बातों को समझेंगे। साथ में आप देखें तो यहाँ पे रिन्यूएबल एनर्जी एक्सपो शुरू हो चुका है, आज से अट्ठाईस सितंबर है, तो क्या आने वाले समय में इसका कुछ बेनिफिट देखने को मिलेगा। सबसे बड़ी बात यह है कि इस समय गिरावट का दौर जारी है और इसके पीछे विलन बने हैं F I I. F I की तरफ से बिकवाली जारी है और इसी वजह से दबाव बना हुआ है। तो सबसे पहले अगर हम बी एस ई सेंसेक्स की बात करें तो fifty six thousand five hundred ninety eight के स्तर पर क्लोजिंग रही, जहाँ पे हमने फाइव हंड्रेड नाइन पॉइंट की गिरावट आज भी देखी, यानी पॉइंट एट नाइन परसेंट गिरा हमारा बी एस ई सेंसेक्स। तो लगातार गिरावट का दौर जारी है। यहाँ पे निफ्टी एनर्जी में भी बड़ी गिरावट हुई, देख सकते हैं आप twenty five thousand two hundred eighty one के स्तर पर क्लोजिंग रही, करीब फोर हंड्रेड वन पॉइंट की बहुत बड़ी गिरावट हुई, one point five six percent गिरा निफ्टी एनर्जी। नतीजा ये रहा कि सुजलॉन में भी हमें गिरावट देखने को मिली। suzlon energy की अगर हम बात करें तो स्टॉक की शुरुआत हुई एट पॉइंट टू जीरो पर, लो बना सेवन पॉइंट नाइन फाइव का और हाई है एट पॉइंट थ्री फाइव का, यानी जो कल की क्लोजिंग थी उसके आसपास स्टॉक गया, लेकिन बाद में थोड़ी सी गिरावट हुई इसमें और स्टॉक एट पॉइंट वन फाइव पर क्लोजिंग दी है, जहाँ पे हमने टू पॉइंट फोर जीरो परसेंट की गिरावट देखी। तो बाजार में दबाव बना हुआ है और नतीजा ये है कि सुजलॉन में भी आपको गिरावट दिखाई देगी। तो ये इशू प्राइस की वजह से नहीं है, बल्कि यहाँ पे जो प्रॉब्लम है वो है बाजार की। पूरी तरह से देख सकते हैं कि पूरा निफ्टी एनर्जी पैक्ट गिरावट के चपेट में आ चुका है। अगर हम इसके वॉल्यूम को देखें तो पिछले एक महीने पहले इसका ट्वेंटी करोड़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले ट्वेंटी टू करोड़ इसका वॉल्यूम हुआ था और कल ट्वेंटी फाइव करोड़ का वॉल्यूम था। आज वॉल्यूम में थोड़ी सी कमी रही, फिफ्टीन करोड़ का वॉल्यूम हुआ है। तो यहाँ पे एक्सचेंज पे ऑलरेडी जानकारी मिल चुकी है। आज कंपनी की तरफ से मीटिंग रखी गई थी और इस मीटिंग में जो है डिसीजन ले लिया गया है। तो यहाँ पे जो डेट रखी गई है इशू ओपनिंग की वो है, आप देख सकते हो, ग्यारह अक्टूबर मंगलवार का दिन। तो यहाँ से शुरुआत होगी इशू की, ओपनिंग होगी और ये जो इशू क्लोज होगा वो है बीस अक्टूबर को, यानी नौ दिन का आपके पास समय है और इसके बीच में आप कभी भी इशू में अप्लाई कर सकते हैं। इसकी रिकॉर्ड डेट चार अक्टूबर है, ये आपको खास ध्यान रखना है। तो चार अक्टूबर के पहले अगर आपके demate account में शेयर है तभी आप इसके लिए एलिजिबल है और आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इसलिए आपको उससे पहले शेयर खरीदने होंगे ताकि demate account में आने में भी समय लग जाता है। कम से कम इस समय अगर आप देखें तो एक तारीख तक अगर आप खरीदारी कर रहे हो तो आपको ज़रूर इसका फ़ायदा मिल सकता है, उसको राइट इशू में अप्लाई करने का मौका मिल सकता है, क्योंकि चार अक्टूबर इसकी रिकॉर्ड डेट रखी गई है।
जैसे कि सुजलॉन की तरफ से कहा गया है कि आपको आपके जो पुराने 21 शेयर है उसके बदले में आपको 5 शेयर और राइट इशू में अप्लाई करने का मौका मिलेगा, यानी हर 21 शेयर के ऊपर आप 5 शेयर राइट इशू के माध्यम से खरीद सकते हैं। तो इसमें ऐसा है कि अगर आपके पास 105 शेयर है टोटल, तो आप 25 राइट इशू के शेयर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसी हिसाब से आपको अपना हिसाब लगाना है कि आपके पास कितने शेयर है, यानी हर 21 शेयर के ऊपर आपको 5 शेयर मिलेंगे। और यहाँ पे एक और कंडीशन है कि कम से कम जिसके पास 5 शेयर है वो भी एक शेयर लेने का हकदार है। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास 105 के अलावा 110 शेयर है तो आपको एक शेयर और एक्स्ट्रा मिलने की भी संभावना बन जाएगी, यानी आप फिर 25 के बदले 26 शेयर ले पाएंगे। तो ये हिसाब है, तो आपको उस हिसाब से अपने कितने शेयर रखे हुए हैं उसके हिसाब से आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब सबसे जब बड़ा प्रश्न निकल के आता है कि कैसे अप्लाई की जाए, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो कंपनी की तरफ से आपको मेल के ज़रिए भी फॉर्म भेजा जाएगा, जिसमें आप सारी की सारी प्रक्रिया भर के उसको भेज सकते हैं। दूसरी तरफ ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही मोड में आप इस पूरी प्रक्रिया को कर सकते हैं। आप राइट इशू में अप्लाई करने के लिए नेट बैंकिंग का प्रयोग कर सकते हैं। सारी की सारी बैंकें ये सर्विस प्रोवाइड करते हैं, चाहे एक्सिस बैंक हो, एचडीएफसी बैंक हो, ICICI bank, SBI bank, Kotak Mahindra bank, लगभग सभी बैंकों में नेट बैंकिंग की सुविधा है और उसके माध्यम से आप पूरी की प्रक्रिया को पूरी कर सकते हैं। ऑनलाइन में जाने के लिए आपको अपना ब्रोकरेज खाता खोलना पड़ेगा, उसके बाद में आप एसएसबीआई की सेवाओं का विकल्प ले सकते हैं और फिर आईपीओ, एफबीओ, बायबैक जो भी आपका विकल्प है जिसमें आपको राइट इशू दिखाई देगा उसको आपको क्लिक करना होगा। फिर आपको कितनी क्वांटिटी में अप्लाई करना वो क्वांटिटी आपको वहाँ पे भरनी होगी। उसके बाद में जो भी वहाँ पे नियम और शर्तें उसको वहाँ पे आपको चेक करना है। फिर आपको टोटल जो भी आपकी जो अमाउंट, जितना अमाउंट बन रहा है उतना पैसा आपके बैंक अकाउंट में होना चाहिए, क्योंकि वो पैसा पहले ही आपका ब्लॉक होगा। इसके लिए ज़रूरी है कि उतना सफिशिएंट अमाउंट आपके अकाउंट में होना चाहिए, तभी वो आपका प्रोसेस पूरा हो पाएगा। और फिर आपकी जो भी टोटल लेन देन की प्रक्रिया और उसकी ऑर्डर बुक है उसको एक बार चेक कर ले और उसके बाद आप वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, तो ये सारी की सारी प्रोसेस हो जाएगी। एक बात का और ध्यान रखना है कि फ़िलहाल आपको टोटल जो इसकी देख सकते हो प्राइस फाइव रुपीज़ रखी गई है, तो उसमें से आपको 2.5 यानी आधी रकम ही फ़िलहाल एप्लीकेशन के साथ लगानी है। बाकी जब आपके इशू अलॉट हो जाएगा उसके बाद में आपको भरनी है रकम। तो फ़िलहाल आपको सिर्फ ढाई रुपये के हिसाब से जितना भी आपका अमाउंट बनता है उसकी 50% ही अमाउंट आपको लगाना है। उस बाकी का आपके शेयर जब आपको अलॉट हो जाएंगे उसके बाद में की आपको रकम देनी पड़ेगी। आप चाहे तो आरटीए के माध्यम से भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हो कार्वी फिनटेक आरटीए की वेबसाइट पे जाए और राइट इशू ओपन होने पर उसमें अप्लाई करने का ऑप्शन दिखाई देगा और इस ऑप्शन के ऊपर आप जाके वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे उदाहरण के लिए रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का आईपीओ है जिसको आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपनी डिपॉजिट का चयन करना है, फिर आपकी जो डीपी आईडी है, क्लाइंट आईडी और कैप्चा जैसे टोटल जो प्रोसेस है उसको सबको फॉलो करना है, उसको सबमिट करना है। फिर अगले पेज पर अपनी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को रजिस्टर करना है।
ये सारा प्रोसेस हो जाएगा। उसके बाद में आपके पास अमाउंट प्रोसेस करने के लिए यूपीआई या नेफ्ट के माध्यम से आप अपना जो भी अमाउंट है उसको पे कर सकते हैं। और ये सारे प्रोसेस हो जाने के बाद आप देखोगे तो आपका ये प्रोसेस होता हुआ दिखाई देगा। आप ओके का बटन दबा सकते हैं। तो इस तरह से ये बहुत सारे प्रोसेस है जिसमें आप फॉलो करके राइट इशू में अप्लाई कर सकते हैं। एक बात का ध्यान रखें कि जैसे ही आपका प्रोसेस ये पूरा फॉलो हो जाएगी, जो भी अमाउंट है वो आपका बैंक आपकी ब्लॉक कर देगा अमाउंट, और वो तब तक ब्लॉक रहेगी जब तक आपका इशू आपको लगने जाए। उसके बाद में ही वो राशि जो है वो चली जाएगी कंपनी के पास, और अगर आपको इशू नहीं लगते तो वो रकम आपको फिर से फ्री हो जाएगी, आपके अकाउंट में आ जाएगी। तो इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं और ये प्रोसेस आप बहुत ही आसान है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लगभग आईपीओ जैसा ही प्रोसेस है, जो उसको जैसे हम आईपीओ में फॉलो करते हैं वही सब कुछ है, कोई बड़ी बात इसमें है नहीं। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि आने वाले समय में यहाँ पे तेज़ी की संभावना बिल्कुल बनेगी। और आप देख सकते हो कि यहाँ पे कि रिन्यूएबल एनर्जी का जो एक्सपो है वो एक्सपो शुरू हो चुका है ग्रेटर नोएडा दिल्ली एनसीआर में 28 से लेकर 30 तारीख तक। बहुत सारा निवेश आने वाला है, बहुत सारे इन्वेस्टर आएंगे। आने वाले समय में सुजलॉन को इसका फ़ायदा पूरा मिलने वाला है। जिस तरह से विंड एनर्जी सेक्टर में सुजलॉन नंबर वन कंपनी है, तो जिस तरह से इन्वेस्टमेंट आएगा विंड एनर्जी में उसका फ़ायदा सुजलॉन को मिल सकता है। तो बिल्कुल मौका है, खरीदारी करें, लॉन्ग टर्म के लिए बने रहे। और आपके पास अगर शेयर है तो बिल्कुल आप ज़रूर इसमें अप्लाई करें राइट इशू के लिए, ताकि आपकी जो कॉस्ट है वो नीचे आ जाएगी और आने वाले समय आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिल सकता है, क्योंकि गिरावट की संभावना बहुत कम हो चुकी है। अब गिरावट इतनी होने की संभावना इसमें नहीं है और आने वाले इसमें डेफिनेटली यहाँ पे तेज़ी बनेगी। एक बार इसके पिवोट लेवल को चेक कर लेते हैं तो यहाँ से अगर गिरावट होती है तो 8.05 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो 7.75 तक स्टॉक जा सकता है और नीचे गया तो फिर 7.25 तक जा सकता है। लेकिन अगर पॉजिटिव माहौल बना तो 8.85 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, इसको पार करते ही 9.35 की प्राइस देखने को मिल सकती है और वहाँ तक स्टॉक पहुँच गया तो फिर 9.65 तक भी जा सकता है। तो जल्दी ही पॉजिटिव माहौल बनेगा और आने वाले समय में यहाँ पे डेफिनेटली आपको बड़ा फायदा देखने को मिल सकता है। नजरिया सिर्फ लॉन्ग टर्म का लेके चले, लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.